दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका MGV Study Point में। तो दोस्तों दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का प्रीवियस पेपर लेकर के उपस्थित है आपके सामने। और आज का जो हमारा प्रीवियस पेपर है ये 20 फरवरी 2017 का इवनिंग सेशन तीन बज के तीस पी एम से पाँच पैंतालीस पी एम तक का ये पेपर है। और आज हम इसके जीके पार्ट को सोल्व करेंगे। तो इसमें टोटल जो जीके के क्वेश्चन हैं उनको डिटेल से सोल्व करेंगे और टोटल क्वेश्चन दिए गए हैं इसमें 20। तो और जो 2018 का जो पेपर है उसमें जीके के 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जबकि 2017 के क्वेश्चन पेपर में 20 क्वेश्चन पूछे गए हैं जीके से संबंधित। तो बने रहे इस वीडियो के साथ में लास्ट तक, लाइक शेयर करते रहें। और अभी तक आपने अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब भी करें। और बात कर लेते हैं क्वेश्चन फर्स्ट की। तो चलते हैं जीके के और चलते हैं जीके के पोर्शन की ओर। तो क्वेश्चन हमारा जो जीके का है वो यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पे दिया गया है आपको सेक्शन, सेक्शन General Awareness. तो General Awareness ये हमारा जीके का पोर्शन है और आपके सामने यहाँ क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन में दिए गए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस, तो यहाँ पे हमारा जो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस है ये 15 मार्च को मनाया जाता है। और अगर हम बात करें उपभोक्ता दिवस की, अगर हम उपभोक्ता दिवस की बात करें तो ये जो उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है। 24 दिसंबर को उपभोक्ता दिवस और उपभोक्ता अधिकार दिवस है, अधिकार दिवस ये 15 मार्च को मनाया जाता है। तो यहाँ पे आपको इतना ही ध्यान रखना है। अगर उपभोक्ता अधिकार दिवस की बात करें तो 15 मार्च और उपभोक्ता दिवस की बात करें तो 24 दिसंबर। अब हम बात करेंगे कि 24 दिसंबर 1986 को राष्ट्रपति ने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को स्वीकार किया था और उसी वर्ष से 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। और अधिकार दिवस को 1983 में शुरुआत की गई थी, उपभोक्ता संरक्षण अधिकार। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड है।
क्वेश्चन सेकंड में सन 2015 में पदार्थ विज्ञान का नोबेल पुरस्कार निम्न में से किसे मिला है? तो यहाँ हम बात कर रहे हैं कि 2015 के पदार्थ विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है ये, और 2015 का जो नोबेल पुरस्कार है ये दिया गया है तकाकी कजीता और आर्थर बी मैकडोनाल्ड को दिया गया है। अब हम बात करेंगे कि ये जो नोबेल पुरस्कार पदार्थ विज्ञान 2015 का, ये इंटरनेशनल अवार्ड स्वीडन और नॉर्वे कमेटी द्वारा दिया जाता है और इसमें न्यूट्रिनो ऑसिलेशन की खोज के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर थर्ड, और क्वेश्चन थर्ड में आपसे पूछा जा रहा है भारत में कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा वन आवरण है? यानी भारत में किस राज्य में सबसे अधिक वनों की सघनता है? तो ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो वन है तो अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं। यहाँ पे हम बात करेंगे तीस पॉइंट सात एक प्रतिशत जो कि इसका क्षेत्र पे वन क्षेत्र है, वन क्षेत्र है। ये मध्य प्रदेश में तीस पॉइंट सात एक प्रतिशत वन क्षेत्र है। और अगर हम बात करें कि ये है चौरानवे पॉइंट छः नौ, ये वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, वर्ग किलोमीटर में जो फैला हुआ है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में आपसे कहा जा रहा है कि भारत सरकार ने कौन से साल में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम योजना शुरू की? तो ये 2006 में शुरू की गई थी और नरसिम्हा राव ने 2006 में संसद में इसको स्वीकार किया था। और इसकी शुरुआत 2 फरवरी 2006 को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम 2005 के तहत की गई है। और इसमें 2 अक्टूबर 2009 से महात्मा का नाम जोड़ा गया है। पहले ये राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी थी, लेकिन 2 अक्टूबर 2009 में इसमें महात्मा शब्द जोड़ दिया है। और इसमें प्रति परिवार 100 दिन का रोजगार उपलब्ध करवाया जाता है प्रति वर्ष। और 2 फरवरी 2006 को प्रथम चरण में 200 पिछड़े जिलों को और दूसरे चरण में 2007-8 में 130 जिलों को रोजगार इसमें लागू किया गया था। और 1 अप्रैल, यहाँ पे हम बात करेंगे 1 अप्रैल 2008 से ये संपूर्ण भारत में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी लागू है। और चलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर हम के बाद हमारे पास है फाइव नंबर। क्वेश्चन फाइव में केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो ये C S O central statistical organisation, इसका जो मुख्यालय है ये नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 2 मई उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन केंद्रीय सांख्यिकी संगठन नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है और 2 मई उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना की गई थी। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question number five, question six. Question six में बाल मजदूरी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 12 जून को मनाया जाता है बाल मजदूर के खिलाफ, और ये 12 जून को मनाया जाता है और इसकी शुरुआत 2002 में की गई थी। 12 जून प्रतिवर्ष को मनाया जाता है और इसकी जो शुरुआत है ये 2002 में की गई थी, जिसमें 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को गैर कानूनी है। और बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, बाल अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत ये उन्नीस सौ छियासी में अधिनियम बना था और उसके बाद में दो दस अक्टूबर 2006 के बाद में इसको संशोधन किया गया था। ढाबों, घरों, होटलों में दंडनीय अपराध है, इस श्रेणी में रखा गया कि बच्चों से कार्य करवाना जो कि। और भारतीय संविधान की धारा 24, भारतीय जो संविधान की धारा है, संविधान की धारा 24 में इसको रखा गया है। संविधान की धारा 24 के अंतर्गत इसे जो दंडनीय अपराध के रूप में रखा गया है। और इसमें फैक्ट्री और कारखानों में निषेध है 24 के अंतर्गत। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है हमारा सेवन। और क्वेश्चन सेवन में क्वेश्चन सेवन में मदर टेरेसा की लंबी बीमारी के कारण 2015 में देहांत होने के बाद में मिशनरीज ऑफ चैरिटी में उत्तराधिकार कौन बनी? तो ये है श्रीमती निर्मला जोशी। निर्मला जोशी है वो मदर टेरेसा की उत्तराधिकार के रूप में बनी थी। और यहाँ पे हम बात करेंगे कि उन्नीस सौ सत्तानवे में मिशनरी ऑफ चैरिटी की जनरल का पद संभाला था और इसे 2009 में निर्मला जोशी को 2009 में भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। और ये निर्मला जो है ये अल्मोड़ा उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश और इन ही यहाँ से है। और अब वर्तमान में ये मध्य प्रदेश के भोपाल में निवास करते हैं, मध्य प्रदेश के भोपाल में निवास करते हैं। और चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने क्वेश्चन एट। और क्वेश्चन एट में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से किसने पहली बार भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की थी? तो दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय की गणना का प्रयास अठारह सौ सतासठ और अड़सठ में किया था। अठारह सौ सतासठ और अड़सठ में सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय की गणना का प्रयास किया था। और उन्होंने कहा कि अठारह सौ अड़सठ में बीस रुपये प्रति व्यक्ति आय थी, बीस रुपये प्रति व्यक्ति आय थी। और चलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नौ। क्वेश्चन नौ में फोर्ब्स के अनुसार 2016 की दुनिया की सबसे अभिनव संगठन कौन सी थी? तो ये टेस्ला है, ये टेस्ला मोटर गाड़ियों से संबंधित एक कंपनी है। और ये जो टेस्ला है इसका मुख्यालय, टेस्ला का मुख्यालय, ये इनका मुख्यालय कैलिफोर्निया यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका में है। और इस जो कैलिफोर्निया का, इसका जो टेस्ला का सीईओ सीईओ ये है इलान मस्क, इलान मस्क है। और ये अक्टूबर 2008 में बने थे। और अब हम बात करेंगे कि टेस्ला की स्थापना कब हुई थी। तो इस टेस्ला की स्थापना हुई थी एक जुलाई 2003 में टेस्ला की स्थापना हुई थी। ये मोटर गाड़ियों से संबंधित कंपनी है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है क्वेश्चन टेन। भारत का कौन सा राज्य, हम बात कर रहे हैं राज्य की, और जिस जो चावल उत्पादन में प्रमुख है, तो ये पश्चिम बंगाल भारत का ऐसा राज्य है जो चावल उत्पादन में प्रथम स्थान पे है। और अब हम बात करेंगे कि अगर बात करें हम उत्पादन की, तो राजस्थान का प्रथम जिला जो चावल उत्पादन में ये बूंदी है, राजस्थान का बूंदी है वो प्रथम है। और दूसरे नंबर पे आता है हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ दूसरे नंबर पे आता है चावल उत्पादन में। और अगर हम बात करेंगे कि बोए गए क्षेत्र की बात करें तो बांसवाड़ा प्रथम है। राजस्थान में बोए गए क्षेत्र, जो चावल के बोए गए क्षेत्र में, तो ये बांसवाड़ा प्रथम स्थान पे है।
बांसवाड़ा प्रथम है। और अब हम बात करेंगे चावल के लिए, तो चावल का जो ता, तापमान की ज़रूरत होती है, ये तापमान होता है 20 डिग्री से 26 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री से 26 सेल्सियस। और इसके लिए जो वर्षा होती है ये 100 से 150 सेंटीमीटर वर्षा होती है। काली दोमट, भूरी दोमट और इसके लिए ये मिट्टियाँ उपजाऊ होती है मिट्टी। और चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। क्वेश्चन 11 है हमारे सामने, देश का पहला राज्य जिसने ब्लू मॉर्मन को राज्य तितली का दर्जा दिया गया, तो ये महाराष्ट्र है। और महाराष्ट्र ने ब्लू मॉर्मन को 23 जून 2015, 23 जून 2015 को ब्लू मॉर्मन को राज्य तितली का दर्जा दिए गए। ये ब्लू मॉर्मन एक तितली की प्रजाति है जिसको 23 जून 2015 को राज्य तितली का दर्जा दिया गया है। और अब हम बात करेंगे कि मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस एवं वन मंत्री सुधीर मुनगंटीवार, जो कि इन्होंने एक शाही की पहाड़ी में पाई जाने वाली इस तितली को राज्य तितली का दर्जा दिया गया है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 12। क्वेश्चन 12 में इंस्पायरिंग न्यू वेज ये पर्यटन विपणन द्वारा नारा दिया गया है, तो ये दक्षिण अफ्रीका के पर्यटन विभाग द्वारा ये नारा दिया गया है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर 13, 2012 से 17 तक कौन सी बीच का काल कौन सी पंचवर्षीय योजना का था? तो 12वीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल 2012 से 2017 तक था और 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक था। और दो हज़ार बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य त्रिस्तरीय सतत एवं अधिक समावेशी विकास था। और अब हम लक्ष्य के बाद में इसके दर, ये विकास दर, विकास दर की बात करेंगे तो विकास दर इसकी 9% वार्षिक रखी गई थी, लेकिन बाद में घटा करके इसको पाँच आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत वार्षिक कर दी गई थी। और चलते हम इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन 14 में आपसे कहा जा रहा है कि किसने बेस्ट एक्टर 2015 का ऑस्कर पुरस्कार जीता था? तो ये है एडी रेडमैन, जिसने बेस्ट एक्टर 2015 का ऑस्कर पुरस्कार जीता था। और इस पुरस्कार को अकेडमी पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है, अकेडमी पुरस्कार। और ये था सत्यासीवां पुरस्कार और ये दिया गया था 22 फरवरी 2015 को, 22 फरवरी 2015 को दिया गया था। और चलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 है हमारा और क्वेश्चन 15 में आपसे पूछा जा रहा है what young India wants, what young India wants पुस्तक के लेखक, तो ये इस पुस्तक के लेखक है चेतन भगत, जो what young India wants. और चलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर 16। 16 में कौन से उच्च न्यायालय ने 2015 में मुंबई में घोड़ा गाड़ी पर प्रतिबंध लगाया था? तो ये मुंबई उच्च न्यायालय था जिसने घोड़ा गाड़ी पर, पर पूर्णतया प्रतिबंध लगा दिया गया था। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारे सामने है और क्वेश्चन नंबर है 17। सितंबर 2014 में उन्नीस सौ छियानवे से सेवा में रहने के बाद ग्लोबल टेक जॉइंट अपल के कौन से वरिष्ठ उपाध्यक्ष को सीएफओ से सेवा मुक्त किया गया? तो ये है पीटर ओपन ओपनहाइमर, जिसको दो सितंबर 2014 में सेवा मुक्त किया गया था और ये उन्नीस सौ छियानवे से लगातार अपनी सेवा प्रदान कर रहे थे। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18। कांस पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र से संलग्न को है? तो यहाँ पे चित्रपट से संबंधित कांस पुरस्कार है और इस क्षेत्र कान चित्रपट से संबंधित क्षेत्र है जो कांस पुरस्कार दिया जाता है। और चलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन 19 में हरियाणा, पंजाब और राजस्थान ने मिलकर के कौन सा बांध बनाया है? तो यहाँ पे आपको ये जो भाखड़ा दे रखा है, भाखड़ा नांगल बांध, भाखड़ा नांगल बांध है, ये हरियाणा, राजस्थान और पंजाब की संयुक्त परियोजना है। इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे 1325 मेगावाट बिजली उत्पादन की जाती है। 1325 मेगावाट बिजली उत्पादन की जाती है और ये हिमाचल के बिलासपुर जिले में सतलुज नदी पर बनाया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कौन सी नदी पे है, तब तो सतलुज नदी है हिमाचल के बिलासपुर जिले में। और हम बात करेंगे कि टिहरी बांध से ये जो दे रखा है 856 मीटर ऊंचे और ये जो कि भाखड़ा नांगल दूसरा स्थान पे है, पहले पे प्रथम स्थान पे टिहरी बांध है।
और ये जो भाखड़ा नांगल है ये दूसरे स्थान पे है, दूसरे स्थान का सबसे बड़ा बांध है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो आज के हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। और लास्ट क्वेश्चन में हमें दिया गया है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से कौन भारत की राष्ट्रीय आय की गणना करता है? तो यहाँ पे आपको कहा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है। तो अब हम जो क्वेश्चन की बात कर रहे हैं तो ये है हमारे पास केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जिसको सी एस ओ कहते हैं, ये भारतीय राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं। और पीछे हमने कहा था इसकी स्थापना मई दो मई उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और तो दोस्तों धन्यवाद, बने रहे हमारे यूट्यूब के साथ, लाइक शेयर करते रहे। धन्यवाद तब तक के लिए।